नमस्कार, apka akhbar के इस अंक में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। दिल्ली हाई कोर्ट का बहुप्रतीक्षित फैसला आखिरकार अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी को लेकर आ गया। अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली हाई कोर्ट में चुनौती दी थी अपनी गिरफ्तारी को, कहा था कि ये इलीगल है, गैर कानूनी है, उन्हें गिरफ्तार नहीं किया जाना चाहिए था। उनके वकील ने कहा कि उनको गिरफ्तार करने की कोई ज़रूरत नहीं थी, इस मामले में कानून का उल्लंघन किया है इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने। आज दिल्ली हाई कोर्ट का जो फैसला आया उसमें साफ-साफ कहा गया कि अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी में जांच एजेंसी ने कानून के सारे प्रावधानों का पालन किया है और ये गिरफ्तारी पूरी तरह से कानून सम्मत है और अरविंद केजरीवाल की याचिका को खारिज कर दिया। अदालत ने अरविंद केजरीवाल के खिलाफ कई सारी टिप्पणियां की और बहुत सारे सवाल जो उनके वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने इस मामले की सुनवाई के दौरान उठाए थे उनका भी जवाब दिया। सबसे बड़ा केस था, दो मुद्दे सबसे बड़े, सबसे प्रमुख रूप से उठाए थे अरविंद केजरीवाल के वकील ने, अभिषेक मनु सिंघवी ने। एक कि चुनाव की अधिसूचना जारी होने के बाद अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी हुई है, जिससे उनको चुनाव में प्रचार से रोका जा सके। अदालत ने कहा कि ये हमारा कंसर्न नहीं है, इससे हमको कोई मतलब नहीं है कि कौन टिकट देता है, कौन जो है चुनाव प्रचार करता है, चुनाव की अधिसूचना जारी हुई है या नहीं हुई है, कानून अपने हिसाब से काम करता है। सवाल पूछा, एक तरह से प्रतिप्रश्न किया कि क्या चुनाव की अधिसूचना जारी होने से पहले गिरफ्तारी होती तो उसको चुनौती न दी जाती। कहा कि अदालत को इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि चुनाव की अधिसूचना जारी हो चुकी है या नहीं। एक गवाह को आंध्र प्रदेश में टिकट देने के मुद्दे पर अदालत ने कहा कि हमको, अदालत को इस बात से कोई कंसर्न नहीं है कि कौन किसको टिकट देता है, कौन किसको नहीं देता है। एक सवाल ये भी उठाया गया था कि जो, जो लोग अप्रूवर बने उनमें से किसी एक की कंपनी ने भारतीय जनता पार्टी को इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए चंदा दिया, तो अदालत ने कहा यह भी हमारा कंसर्न नहीं है कि कौन किसको चंदा देता है। अदालत ने जो बात साफ-साफ कही कि गोवा चुनाव के अंदर जो घोटाले का पैसा इस्तेमाल हुआ, हवाला का जो ऑपरेटर है उसका, उसका बयान और अप्रूवर्स बयान के आधार पर मनी ट्रेल स्थापित हो गई है। ईडी ने जो मनी ट्रेल स्थापित करने का बार-बार सवाल उठाया जाता था, अदालत ने कहा, हाईकोर्ट ने कहा वो मनी ट्रेल स्थापित हो गई है। अरविंद केजरीवाल की दो तरह से जिम्मेदारी तय की, एक मुख्यमंत्री होने के नाते वो पॉलिसी को प्रभावित करने, बदलने की स्थिति में थे, दूसरा आम आदमी पार्टी के कन्वीनर, नेशनल कन्वीनर होने के नाते पार्टी के फैसलों को प्रभावित करने की स्थिति में थे।
और तो निजी आधार पर और आम आदमी पार्टी का कन्वीनर होने के नाते, दोनों के नाते उन पर आरोप जो है वो लगाए गए हैं और उसके लिए ईडी ने पर्याप्त सबूत जो है अदालत के सामने पेश किए गए हैं। एक बड़ा मुद्दा बनाया था, उसको कैंपेन का मुद्दा भी आम आदमी पार्टी बना रही थी। अभिषेक मनु सिंघवी ने अदालत में भी इस पर बड़ा जोर दिया था कि जो अप्रूवर बने हैं उनके बयान पर भरोसा नहीं किया जा सकता, उनका बयान जो है भरोसे के लायक नहीं है। ये अप्रूवर जो है दबाव में अप्रूवर बनाए गए हैं, इनका बयान पहले कुछ था, बाद में इन्होंने बयान बदल दिया। अदालत ने कहा कि अप्रूवर के बयान पर सवाल उठाना ये जांच एजेंसी पर सवाल नहीं है, ये अदालत पर सवाल उठाना है, क्योंकि जो अप्रूवर बनता है उसका बयान एक के तहत मजिस्ट्रेट लेता है, वो न्यायिक प्रक्रिया का हिस्सा है। तो अगर आप अप्रूवर के बयान पर सवाल उठा रहे हैं तो इसका मतलब आप अदालत पर सवाल उठा रहे हैं। जांच एजेंसी अप्रूवर का बयान दर्ज नहीं करती है, तो जांच एजेंसी ने किसी अप्रूवर का बयान दर्ज नहीं किया है, इसलिए आप उस पर सवाल नहीं उठा सकते। और ये अप्रूवर की परंपरा या व्यवस्था या कानूनी प्रावधान आज का नहीं है, सौ साल पुराना है। और सुप्रीम कोर्ट ने कभी किसी मामले में अप्रूवर के बयान पर इस तरह का सवाल नहीं उठाया है, उसको डिसअप्रूव नहीं किया है। इसलिए अप्रूवर के बयान पर सवाल उठाना, उसकी विश्वसनीयता पर सवाल उठाना, ये दरअसल अदालत की विश्वसनीयता पर सवाल उठाने जैसा है। तो जितने मुद्दे उठाए गए थे आम आदमी पार्टी की ओर से, उन सबको हाई कोर्ट ने खारिज कर दिया और इसके साथ ही लताड़ भी लगाई, कहा कि यह संभव नहीं है कि दो तरह के कानून लागू हों। ये अदालत ऐसा काम नहीं कर सकती कि आम लोगों के लिए एक कानून होगा, विशिष्ट लोगों के लिए या मुख्यमंत्री के लिए दूसरा कानून होगा। जो कानून है वो सबके लिए समान है। आप विशिष्ट हैं इसलिए आपके लिए अलग से कानून लागू होगा, ऐसा नहीं हो सकता। आप चुनाव लड़ रहे हैं, नहीं लड़ रहे हैं, आप चुनाव में प्रचार कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, चुनाव चल रहा है, नहीं चल रहा है, इससे अदालत का कोई मतलब नहीं। अदालत को संविधान और कानूनी प्रक्रिया से मतलब है। दिल्ली हाई कोर्ट के इस फैसले ने केवल अरविंद केजरीवाल नहीं, पूरे विपक्षी गठबंधन की विश्वसनीयता पर सवाल उठा दिया है। पूरे विपक्षी गठबंधन के लिए जो अभी 31 मार्च की रैली रामलीला मैदान में हुई थी अरविंद केजरीवाल के समर्थन में, उस पर एक तरह से जो है वो नैतिकता का प्रश्न उठाया है। ये अदालत ने नहीं कहा, मैं अपनी ओर से कह रहा हूँ। ये ऐसे व्यक्ति के समर्थन में ये रैली की गई जो अदालत की नज़र में आरोपी है, जिसके खिलाफ जो आरोप लगाए हैं जांच एजेंसी ने, उसके पक्ष में पुख्ता सबूत अदालत में पेश किए हैं। तो ये जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कोशिश थी, उनका अभियान था कि भ्रष्टाचारियों को एक कटघरे में खड़ा कर दिया जाए। आज हाई कोर्ट के इस फैसले से उसमें सफलता मिली है। अब जो भी अरविंद केजरीवाल का समर्थन करेगा वो दरअसल भ्रष्टाचार का समर्थन करता हुआ माना जाएगा। अरविंद केजरीवाल के लिए अब कोई रास्ता नहीं है, उनका जेल में बने रहना, कम से कम चुनाव तक बने रहना तो तय है। तो अरविंद केजरीवाल जेल में बने रहेंगे, उनकी जुडिशियल कस्टडी 15 तारीख को जब उनको फिर पेश किया जाएगा तो वो कस्टडी बढ़ने वाली है। वो मनीष सिसोदिया और सत्येंद्र जैन की तरह वो जेल में ही रहेंगे, ये बात आज पक्की हो गई है। तो अब सवाल उठेगा कि दिल्ली का क्या होगा। arvind kejriwal क्या अब भी अड़े रहते हैं कि वो जेल से सरकार चलाएंगे? अगर वो इस बात पर अड़े रहते हैं तो हमको ध्यान देना होगा कि दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर ने जो बात कही थी कि हम जेल से सरकार नहीं चलने देंगे, ये दिल्ली के लोगों को मैं आश्वासन देता हूं। तो अब अगला कदम क्या होगा? अब अगला कदम जो है वो उसकी पहलकदमी जो है अरविंद केजरीवाल और आम आदमी पार्टी को करनी पड़ेगी। arvind kejriwal या तो इस्तीफा दें और नया मुख्यमंत्री चुनवाएं, अपने विधायक दल से या विधायक दल के बाहर से किसी व्यक्ति को मुख्यमंत्री बनाएं। ज़्यादा संभावना पिछले दिनों जो घटनाक्रम हुआ है उससे लग रहा है कि वो अपनी पत्नी को मुख्यमंत्री बनाना चाहते हैं, इसकी तैयारी कर रहे थे। arvind kejriwal को बहुत अच्छी तरह से मालूम था कि वो जेल से छूटने वाले नहीं हैं जल्दी, लंबे समय के लिए वो जेल में रहेंगे। तो ऐसे में उनका मुख्यमंत्री बने रहना तो असंभव है, उनको इस्तीफा तो देना ही पड़ेगा। दो दिन बाद नहीं, चार दिन बाद नहीं, छः दिन बाद नहीं, दस दिन बाद उनको इस्तीफा देना पड़ेगा, नहीं तो उनके सामने एक दूसरा संकट मुंह बाए खड़ा है। अगर वो इस्तीफा नहीं देते हैं और इस बात पर अड़े रहते हैं कि वो जेल से सरकार चलाएंगे, जेल में रहकर मुख्यमंत्री बने रहेंगे, तो उनको ये समझना पड़ेगा कि एलजी के हाथ में तीन सौ छप्पन का अधिकार है, दिल्ली में राष्ट्रपति शासन लग सकता है और इसके लिए सिर्फ और सिर्फ arvind kejriwal जिम्मेदार होंगे। पदलिप्सा की मोह में, पदलिप्सा के मोह में वो जिस तरह से लगातार कुर्सी से चिपके हुए हैं, उनकी छवि जो राजनीति बदलने आए थे, राजनीति का तौर तरीका बदलने आए थे, वो साबित हुआ कि दूसरी पार्टियों के जिन नेताओं के खिलाफ अभियान चलाकर वो आए, उनसे ज़्यादा भ्रष्ट होने का आरोप है उन पर और उनसे ज़्यादा पद से चिपकने का आरोप है, वो सबको दिखाई दे रहा है। arvind kejriwal के सामने इस समय एक ही मुद्दा है, को जेल में तो उनको रहना है, ये उनको मालूम है। अब वो चाहते हैं कि किसी तरह से जेल में रहते हुए मुख्यमंत्री बने रहें और सरकार चलाते रहें, जो कि होने वाला नहीं है। तो arvind kejriwal के सामने मेरी नज़र में दो ही विकल्प हैं, या तो वो मुख्यमंत्री पद पर बने रहने की अपनी जिद पर अड़े रहें और सरकार को बर्खास्त होने दें, या फिर वो नया मुख्यमंत्री चुनकर अपनी सरकार को बचा लें। arvind kejriwal क्या करेंगे ये आने वाले दिनों में तय होगा, लेकिन उससे पहले मुझे लगता है कि एलजी यानी लेफ्टिनेंट गवर्नर को भी हाई कोर्ट के इस फैसले का इंतज़ार था। हाई कोर्ट के इस फैसले के बाद उन्हें अपना फैसला करने में, अपना निर्णय लेने में आसानी होगी। हाई कोर्ट ने यह भी कह दिया है कि वो किसी को नैतिकता का पाठ नहीं पढ़ाने जा रहे हैं, यानी संदर्भ था, इशारा था कि arvind kejriwal इस्तीफा दें या न दें, ये उनकी नैतिकता का सवाल है, मॉरलिटी का सवाल है, इसके बारे में अदालत कोई निर्देश नहीं दे सकती। इससे संबंधित पहले भी दो तीन याचिकाएं अदालत हाई और ख़ासतौर से दिल्ली हाईकोर्ट खारिज कर चुका है और बड़ी नाराज़गी भी जाहिर की है कि बार-बार ऐसी याचिकाएं क्यों दाखिल की जा रही हैं। तो ये तो दिल्ली हाई कोर्ट के आज के फैसले से दो तीन बातें तय हो गई। एक, arvind kejriwal का इन्वॉल्वमेंट है दिल्ली शराब घोटाले में और उनका इन्वॉल्वमेंट दो तरह से है कि दो भूमिकाएं हैं उनकी। एक, आम आदमी पार्टी का कन्वीनर होने के नाते और व्यक्तिगत रूप से। अदालत ने माना है कि जो जांच एजेंसी ने कहा कि इस घोटाले की arvind kejriwal को जानकारी थी, वो इसमें रिश्वत का पैसा आ रहा है इसकी जानकारी थी, हवाला ऑपरेटर्स का जो बयान है उससे साबित होता है कि उनको सब कुछ मालूम था और उस, उसमें वो शामिल थे। ये बड़ी बात अदालत ने कही है कि arvind kejriwal इस पूरे घोटाले की उनको जानकारी थी और वो इसमें शामिल थे, ये प्रथम दृष्टया दिखाई दे रहा है। और फिर अदालत ने कहा, जो गवाहों पर सवाल उठाया गया, गवाहों की जो विश्वसनीयता पर सवाल उठाया गया, अदालत ने कहा कि arvind kejriwal के जो वकील हैं, जो उनकी लीगल टीम है, उसको ट्रायल के समय मौका मिलेगा क्रॉस एग्जामिनेशन करने का उन गवाहों को। लेकिन ईडी ने वो गवाह जिनके जो अप्रूवर बने हैं, उन्होंने अब पहले बयान जो दिया था उसके बाद जो बयान बदला वो क्यों बदला और किन परिस्थितियों में बदला, उसके पक्ष में क्या प्रमाण है, क्या डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है, ये सब भी अदालत में पेश किया है एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने। तो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट का केस जो है बिल्कुल पक्का है, उसमें कहीं भी संदेह की कोई गुंजाइश अभी तक जितने तथ्य सामने आ रहे हैं उससे नहीं नज़र आती है। तो ये आप मानकर चलिए कि arvind kejriwal कट्टर ईमानदार से कट्टर बेईमान अदालत के द्वारा साबित होने की ओर बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं। अब उनके सामने दो ही विकल्प हैं, या तो अपनी जिद बचा लें और जिद पर अड़े रहें या अपनी सरकार बचा लें। अगर arvind kejriwal जिद पर अड़े रहते हैं तो उनकी सरकार जाती है, सरकार बचाते हैं तो उनका ईगो, उनका अहंकार, उन, उनका जो मुख्यमंत्री पद की उनकी जो लिप्सा है वो जाती है। तो दोनों नहीं बच सकते, इतना तय हो गया। arvind kejriwal जेल से बाहर जल्दी नहीं आने वाले, ये तय हो गया। arvind kejriwal अगर जेल से बाहर नहीं आने वाले हैं, मुख्यमंत्री नया चुना जाता है और उनकी पत्नी नहीं चुनी जाती, तो आप मानकर चलिए कि शीश महल भी खाली करना पड़ेगा। ये भी एक बड़ा कंसिडरेशन है, इसको छोटी बात मत समझिए।
उस शीश महल को बचाने के लिए अरविंद केजरीवाल जेल से सरकार चलाना चाहते हैं। जिस दिन अरविंद केजरीवाल का इस्तीफा होगा और सुनीता केजरीवाल अगर मुख्यमंत्री नहीं बनती हैं तो उनके परिवार को, केजरीवाल के परिवार को वो शीश महल खाली करना पड़ेगा। वो जो सरकारी बंगला करोड़ों की लागत से, पचपन साठ करोड़ की लागत से बनाया गया है, बल्कि रेनोवेट किया गया कहना चाहिए, नया भी नहीं बनाया गया है, उस, उसको खाली करना पड़ेगा। और लुटियंस दिल्ली में रहने वाले, खासतौर से दिल्ली में रहने वाले जो सत्ताधारी लोग हैं, खास सत्ता के नज़दीक लोग हैं, उनको इन बंगलों से बड़ा प्रेम होता है। इस बंगले को बचाने के लिए वो किसी हद तक जा सकते हैं। अरविंद केजरीवाल का उदाहरण सबसे ताज़ा है। तो वो मुख्यमंत्री पद बचाना चाहते हैं ताकि बंगला बचा रहे। तो अब ऐसा लग रहा है कि न मुख्यमंत्री पद बचेगा और न बंगला बचेगा। ये आम आदमी पार्टी पर निर्भर करता है कि वो सुनीता केजरीवाल को वैकल्पिक नेता के रूप में चुनते हैं या नहीं। संजय सिंह के बाहर आने के बाद उससे पहले जो गोटियां बिछाई थी अरविंद केजरीवाल ने, उसमें कुछ व्यवधान आ गया है। अब वो व्यवधान कितना होगा ये ये निर्भर करेगा कि आम आदमी पार्टी के विधायकों की राय क्या बनती है, उनको अपना भविष्य किसमें नजर आता है, इससे तय होगा। ये आने वाले मुश्किल से चार छः आठ दिन के अंदर ये सब बातें तय होने वाली हैं। तो इस अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।